हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का गिरिराज स्पेशल में। तो आज के वीडियो के सभी क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि ये सारे ही क्वेश्चन जो हैं वो गिरिराज साप्ताहिक पत्रिका से लिए गए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। आइसलैंड स्थित एक कंपनी है, यह कंपनी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भूतापीय सीए स्टोर स्थापित करेगी? तो इस कंपनी का नाम है जियोट्रॉपी आइसलैंड नवीन भूतापीय। तो यह कंपनी जो है किस जिले में एक भूतापीय सीए स्टोर स्थापित करेगी? चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। इसका सही आंसर आएगा जिला किन्नौर और क्षेत्र का नाम है टापरी। तो किन्नौर के टापरी में जो है एक भूतापीय सीए स्टोर स्थापित किया जाएगा। आप देश का नाम भी याद रखिएगा, आपसे पूछें कि कौन सी कंट्री वहाँ पे एक ही सीए स्टोर लगाने जा रही है। चलिए अगला सवाल आएगा हमारे पास, Jangi Thopan Powari hydro power project किस नदी पे बना हुआ है? तो जंगी थोपन पा, जो पावर प्रोजेक्ट है ये बना हुआ है सतलुज नदी के ऊपर, तो रिवर सतलुज यहाँ पे आंसर आ जाएगा। अगला सवाल है, किस वर्ष तक राज्य सरकार प्राथमिक से लेके वरिष्ठ माध्यमिक स्तर के 2050 पाठशालाओं को चरणबद्ध तरीके से मुख्यमंत्री स्कूल ऑफ एक्सीलेंस बनाएगी? तो मुख्यमंत्री स्कूल ऑफ एक्सीलेंस बनाए जाएंगे 2050 स्कूल्स, जहाँ पे जो लैब फैसिलिटीज़ हैं, लाइब्रेरीज़ हैं और कंप्यूटर्स जो रूम है वो प्रॉपर सेटअप किए जाएंगे। तो 2050 हैं। तो ये कब तक बनाने का निर्णय लिया गया है? तो इसका सही आंसर आएगा 2026-27 तक जो है ये बनाए जाएंगे। अगला सवाल है, 2023 में कितने मेगावाट सौर ऊर्जा के उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है, जो कि इम्पोर्टेंट सवाल है क्योंकि हिमाचल प्रदेश का जो लक्ष्य है वो एक ग्रीन एनर्जी स्टेट बनने का है जिसमें सोलर पावर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। तो इसका सही आंसर आएगा 500 मेगावाट, 500 मेगावाट सही आंसर है। चलिए अगला सवाल है, युद्ध या युद्ध जैसी स्थितियों में शहीद सैनिक जिनमें सशस्त्र सेना और अर्धसैनिक बलों के जवान शामिल हैं, उन्हें पूर्व में 20 लाख रुपए दिए जाते थे। तो ये राशि अभी बढ़ा दी गई है, तो बढ़ाकर ये राशि कितनी की गई है, ये हमारे पास सवाल है। इसके ऑप्शन देखिए, चार ऑप्शन हमारे पास है कि 20 लाख से जो है ये कितना बढ़ा दिया गया है, तो 30 लाख बढ़ा दिया गया है। अभी जो है वो 30 लाख रुपीस जो है वो दिए जाएंगे, तो 30 लाख आपने यहाँ पे याद रखने हैं। चलिए आगे हम बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। वर्ष 2022-23 के दौरान हिमाचल प्रदेश में कितने मीट्रिक टन मछली उत्पादन किया गया? क्योंकि हिमाचल प्रदेश जो है वो फिशिंग में बहुत ज़्यादा जोर दे रही है इस सेक्टर की तरफ, तो हमारे पास जो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं सही आंसर आएगा सत्रह हज़ार पच्चीस दशमलव नौ सात मीट्रिक टन इसका सही आंसर है। कुछ आंकड़े जो हैं वो बहुत डायरेक्ट पूछे जाते हैं, आप याद रखिएगा। अगला सवाल, राज्य सरकार 100 किलोवाट से लेकर 1 मेगावाट तक जो सौर ऊर्जा परियोजनाएं हैं इसकी स्थिति स्थापना पे युवाओं को कितने प्रतिशत सब्सिडी मुहैया करवाएगी? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अगर आप सोलर पावर प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं जो कि 100 किलोवाट से लेकर एक मेगावाट तक का होगा तो गवर्नमेंट सब्सिडी प्रोवाइड करेगी। तो चार ऑप्शन आपके पास है, कितनी सब्सिडी दी जाएगी और इसका सही आंसर आएगा फोर्टी परसेंट। गवर्नमेंट की तरफ से फोर्टी परसेंट सब्सिडी है। चलिए अगला सवाल, प्रदेश सरकार द्वारा विधवाओं की पुत्री की शादी के लिए कितने रुपए की एक मुश्त आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी? तो गवर्नमेंट जो है यहाँ पे बेटियों की शादी के लिए जो है वो धनराशि देगी, तो इसका सही आंसर आएगा पचास हज़ार रुपये। तो पचास हज़ार रुपये गवर्नमेंट जो है वो प्रोवाइड करेगी। चलिए अगला सवाल भी इम्पोर्टेंट है, हिमाचल प्रदेश में नवीनतम तकनीकों का उपयोग करके करके पर्याप्त मात्रा में गुणवत्तापूर्ण और उन्नत मछली बीज, हाँ जी मछली बीज ध्यान दीजिएगा, उन्नत मछली बीजों के उत्पादन के लिए मत्स्य विभाग किस स्थान पर मत्स्य बीज केंद्र में राष्ट्रीय स्तर के ब्रूड बैंक की स्थापना करेगी, जिसमें जो है वो अलग अलग तरह की मछली की जो स्पीशीज़ हैं वो पाई जाएंगी। तो ये ब्रूड बैंक कहाँ बनाया जा रहा है? देखिए चार ऑप्शन आपके पास हैं और इसका सही आंसर होगा Nalagarh. Very very important question, Nalagarh आप ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला सवाल है, वर्तमान समय में प्रदेश में कितने परिवार मत्स्य उत्पादन से जुड़े हुए हैं? तो फिश प्रोडक्शन में कितनी फैमिलीज इन्वॉल्व हैं? सही आंसर है पंद्रह हज़ार तीन सौ अठानवे, पंद्रह हज़ार तीन सौ अठानवे सही आंसर है। चलिए, बीमारी या किसी अन्य कारणों से मृत्यु की स्थिति में सैनिक के आश्रितों को प्रदत्त अनु, अनुग्रह राशि को पाँच लाख से बढ़ा दिया गया है, तो कितने रुपए अभी दिए जाएंगे? कोई भी सैनिक है, अगर बीमारी की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है तो उनके परिवार को कितनी राशि दी जाएगी, जो कि अभी बढ़ा दी गई है। तो पाँच लाख से बढ़ा के साढ़े सात लाख की गई है। साढ़े सात आप लाख याद रखिएगा, क्योंकि हिमाचल प्रदेश सरकार को एक साल पूरा हो चुका है, तो इन्होंने जो है पिछले एक साल में काफ़ी जो ये धनराशियाँ हैं ये बढ़ाई हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। चलिए अगला सवाल आएगा, हिमाचल प्रदेश का कौन सा शहर वर्ष 2023 में जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा तीन लाख से कम आबादी वाले शहरों की श्रेणी में प्रथम स्थान पर रहा है? तो प्रथम स्थान पे कौन सा रहा है? हाँ जी, चार ऑप्शन है, सवाल इंपॉर्टेंट है, आंसर आएगा परवाणु। तो जिला सोलन का परवाणु जो है वो प्रथम स्थान पे रहा है। परवाणु ध्यान देंगे आप। 2026 तक देश का पहला हरित राज्य बनने का लक्ष्य हिमाचल प्रदेश का है। तो इसको पूरा करने के लिए प्रथम चरण में हिमाचल पथ परिवहन निगम जो एचआरटीसी है वो अपने बेड़े से कितनी डीजल बसों को इलेक्ट्रिक बसों में बदलेगी? इंपॉर्टेंट सवाल है जी। एचआरटीसी की कितनी डीजल बसेस जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक बसेस बन जाएंगी? तो हमारे पास ये ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर आएगा पंद्रह सौ। पंद्रह सौ सही आंसर है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पंद्रह सौ आप ध्यान देंगे, पंद्रह सौ डीजल बसेस को इलेक्ट्रिक बसेस में कन्वर्ट किया जाएगा, ठीक है, उनकी जगह पे मतलब रिप्लेस किया जाएगा।
चलिए, अगला सवाल आएगा आपके पास। राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड के वर्ष 2021-22 के आंकड़ों के अनुसार भारत फलों और सब्जियों के उत्पादन में विश्व में कौन से स्थान पे है? तो भारत जो है वो पहले स्थान पे है फलों और सब्जियों के उत्पादन में। चलिए जी, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। लवी मेला बहुत फेमस है, अंतर्राष्ट्रीय मेला है, किस मैदान में आयोजित किया जाता है? हाँ जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। तो लवी मेला हिमाचल प्रदेश का जो सबसे पुराना ट्रेड फेयर है वो आपको मिलेगा। लवी मेले की शुरुआत जो बुशहर के राजा थे कहेरी सिंह और जो तिब्बत के मिनिस्टर थे उनका नाम था गलधन, उनके बीच में एक संधि थी, तो उसी के आधार पे जो है वो लवी मेले की शुरुआत की गई थी। तो बताइएगा कि किस ग्राउंड में होता है ये। हाँ जी, क्या लग रहा है आपको? चार ऑप्शन है, सही आंसर आएगा इसका पाट बंगला। तो पाट बंगला आपने याद रखना है, पाट बंगला मैदान। चलिए अगला सवाल है, शाढ़ी मेला हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पे लगता है? तो शाढ़ी मेला लगता है जी नग्गर में, कुल्लू के नग्गर में ये मेला लगता है। चलिए आप याद रखेंगे। अगला सवाल इंपॉर्टेंट है, चुल्ली तेल। ठीक है जी, चुल्ली तेल जिसे प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं पर्यावरण परिषद के द्वारा भौगोलिक संकेतक पंजीकरण के तहत पंजीकृत किया गया है, किस जिले से संबंधित है? तो चुल्ली तेल को जीआई टैग दिया गया है। ठीक है जी, जीआई टैग दिया गया है, तो चुल्ली तेल का संबंध किस जिले से है? चार ऑप्शन है, आंसर आएगा किन्नौर। वेरी इंपॉर्टेंट, हिमाचल प्रदेश के जितने भी जीआई टैग प्रोडक्ट्स हैं उनको आप याद रखेंगे। तो चुल्ली तेल किन्नौर से संबंधित है। ध्यानु भक्त की समाधि हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पे है? तो ध्यानु भक्त जो है वो माँ ज्वाला के बहुत बड़े भक्त थे और उन्होंने माता को जो है अपना शीश, अपना जो सिर है वो चढ़ा दिया था। तो इनकी पूजा बहुत ज़्यादा होती है। तो ये इसका आंसर आएगा आपके पास कांगड़ा। तो कांगड़ा से संबंधित हैं ध्यानु भक्त। चलिए आगे हम बढ़ेंगे और अगला सवाल भी इम्पोर्टेंट है, चिंडी माता मंदिर। चिंडी माता मंदिर जिसका नक्शा किसी इंसान ने नहीं बल्कि चींटियों की डोर ने तैयार किया था, हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? हाँ जी, तो चिंडी माता मंदिर का नक्शा जो है वो चींटियों ने बनाया था और उसके बाद माता रानी ने पंडित जी को सपने में दर्शन दिए और बोला कि वहाँ जाके मेरा मंदिर बनाओ, नक्शा बन चुका है। तो इसका आंसर आएगा मंडी। मंडी में बहुत बहुत ज़्यादा फेमस है और जिन लोगों को संतान की प्राप्ति नहीं होती है वो लोग यहाँ जाते हैं और माता के आशीर्वाद से जो है उन्हें संतान की प्राप्ति होती है। तो बहुत फेमस ये मंदिर है। अगला से, सवाल है, निम्न में से कौन सा मेला कुल्लू जिले से संबंधित नहीं है? ठीक है जी, कुल्लू से संबंधित नहीं है। तो आपके पास ये ऑप्शन दिए गए हैं, आंसर आएगा नागिनी मेला कुल्लू में नहीं लगता है। बाकी जो तीनों मेले हैं, भेकली मेला, चौंग माता मेला और मोहल जातर, इसका संबंध जो है वो किन्नौर से है, आप याद रखिएगा। तो इस तरह से हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। वीडियो आपको पसंद आई है, लाइक शेयर कमेंट आप ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.